तो आज हम बनाएंगे झटपट बनने वाले मूंग की दाल और मेथी के बहुत ही टेस्टी और हेल्दी live dhokla. इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो देखकर ही लगता है ना ढोकला जो है वो बहुत ही Soft बने हैं। और ढोकले के साथ हम दो अलग अलग तरह की चटनी भी बनाएंगे, जिससे ढोकले खाने का मज़ा और भी ज़्यादा आएगा। तो चलिए रेसिपी के लिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कप पीली मूंग की दाल ली है। ये छिलके बिना की मूंग की दाल है। तो मैंने इसे गर्म पानी में सिर्फ दो घंटे के लिए भिगोया था। तो दाल जो है वो अच्छे से भीग चुकी है। इसे हम एक मिक्सचर के बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो थोड़ा सा अदरक और दो हरी मिर्च ऐड की है। हाफ कप जितना दही लेंगे और हमें इसे मिक्सचर में मुलायम पीस लेना है कुछ इस तरह से। पीसते समय पानी की ज़रूरत लगे तो थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करें। कुछ इस तरह का मुलायम खीरा हमें तैयार करना है। इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। और यहाँ पर एक चौथाई कप जितना पानी मैं और ऐड कर रही हूँ। तो ढोकले के लिए स्मूथ बैटर रेडी है। तो हमें इसे ढककर दस मिनट साइड में रखना है। तो जब तक बैटर को हम रेस्ट दे रहे हैं, हम गार्लिक चटनी तैयार करेंगे। मिक्सचर के एक बर्तन में बीस से पच्चीस लहसुन की कली लेंगे, दो टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च और एक टेबलस्पून तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, चौथाई टीस्पून जीरा और एक चौथाई टीस्पून हींग और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। तो बिना पानी या तेल ऐड किए हमें इसे मिक्सचर में पीस लेना है। तो कुछ इस तरह से चटनी जो है वो रेडी हो चुकी है। तो इसे आप फ्रीज में दस से पंद्रह दिन तक स्टोर कर सकते हैं। एक पैन में दो टेबलस्पून तेल लेंगे। तो हमने जो लहसुन की चटनी तैयार की थी तो उसमें से अभी हाफ क्वांटिटी ही लहसुन की चटनी ऐड कर रही हूँ इसमें। ढोकले के साथ इस तरह से अगर आप चटनी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगी ये चटनी। तो इसे हल्का सा हम पका लेंगे और इसमें धीरे धीरे करके दही ऐड करेंगे। एक चौथाई कप जितना दही ऐड करना है हमें। सारा दही एक साथ ऐड ना करें, कुछ इस तरह से दो से तीन पोर्शन में दही को ऐड करेंगे और इसे मिलाते जाएंगे। इसे ढककर एक से दो मिनट पकाना है। तो ढोकले के लिए चटनी रेडी है। इसे हम ठंडा कर लेंगे, यानी रूम टेम्परेचर पर आने देंगे। तो दस मिनट बाद ढोकले के लिए जो खीरा हमने तैयार किया था उसमें एक कप बारीक कटी हुई मेथी ऐड करेंगे। दो टेबलस्पून तेल ऐड करेंगे। तेल ऐड करने से ढोकले ठंडे होने के बाद भी बहुत ही Soft रहेंगे। एक चौथाई टीस्पून हींग, ना के बराबर चुटकी हल्दी ऐड करेंगे और स्वाद अनुसार नमक ऐड करके सभी को अच्छे से मिला लेना है। अगर आपके पास हरी मेथी नहीं है या आप हरी मेथी ऐड करना नहीं चाहते तो कटे हुए धनिया पत्ते भी ऐड कर सकते हैं। तो ढोकले के लिए बैटर रेडी हो चुका है। ढोकले की थाली में तेल लगाएंगे ताकि ढोकले थाली में चिपके नहीं, बहुत ही आसानी से रिमूव हो सके। तो इस मेज़रमेंट से दो थाली बना सकेंगे हम। तो हाफ क्वांटिटी इसकी अलग रख देंगे बैटर की। तो यहाँ पर आधी क्वांटिटी ही बैटर की है, जिसमें हम एक टीस्पून इनो ऐड करेंगे या बेकिंग सोडा भी आप ऐड कर सकते हैं। तो अच्छे से मिला लेना है, कुछ सेकंड तक इसे मिक्स करना है और इसे ढोकले की थाली में ट्रांसफ़र कर देंगे बैटर को। तो बैटर को हम अच्छे से फैला देंगे और इसे एक से दो बार थपथपा देंगे ताकि बैटर जो है वो पूरी थाली में अच्छे से फैल जाए। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर या ब्लैक पेपर पाउडर इसके ऊपर हम छिड़केंगे और इसे हम गरम किए हुए स्टीमर में पंद्रह मिनट के लिए तेज़ आंच पर स्टीम करेंगे। तो जब तक ये स्टीम हो रहे हैं हम दूसरी चटनी यानी green chutney बना लेंगे, जिसके लिए एक कप धनिया, एक चौथाई कप पुदीने के पत्ते, छोटा अदरक का टुकड़ा, चार से पाँच हरे लाल मिर्च और थोड़े से ढोकले के पीस लिए हैं। बाइंडिंग के लिए यहाँ पे हम ढोकले ऐड कर रहे हैं। इसकी जगह आप नायलॉन सेव या कोई भी और नमकीन ऐड कर सकते हैं या मूंगफली भी ऐड कर सकते हैं। सभी को मिक्सचर जार में ट्रांसफ़र करके दो टेबलस्पून नींबू, एक टीस्पून चीनी और स्वाद अनुसार नमक ऐड करके हमें इसकी चटनी बनानी है। तो छोटा बर्फ़ का टुकड़ा या ठंडा पानी ऐड करेंगे तो चटनी का कलर जो है वो अच्छा आएगा। तो चटनी तैयार है ढोकले के लिए। दूसरी चटनी भी हमने रेडी कर ली है।
ढोकला भी स्टीम हो चुके हैं। इसे हम नाइफ की मदद से या टूथपिक की मदद से चेक कर लेंगे। तो गरम गरम ढोकले के ऊपर तेल अप्लाई करेंगे। अगर मूंगफली का तेल है तो ज़्यादा टेस्टी लगेंगे ढोकले। इसके पीसेस बना लेंगे और हमने जो दो चटनी रेडी की है उसके साथ इसे सर्व करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर मिलेंगे फिर एक नई रेसिपी के साथ, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।